जी दोस्तों दिवाली का धंबा का यानि के 2023 की Advanced Non Electric Machine यानि के एक इस तरह का मशीन, एक इस तरह का बिजनस आइडिया यानि के दोस्तों हम लोग सुनते है के एक मौका मिल जा यानि के उस तरह का मौके के इंतिजार में हो तो यही सही मौका है आपके लिए एक कम लागत से बिजनस करने का यानि एक ऐसा कारोबार जो आपके अलावा आपकी सिटी में कोई नहीं कर रहा होगा यानि कि आप अगर बाग, बगीचे, मॉल, थेटर, शादी वगेरे प्रशंगों में जाना चाहते हो यानि कि अभी जैसे कि रिसेंटली मेंने कुछ तैवार या कुछ पैलेस्टों में अभी गूम के आया हूँ तो वहाँ पे मैंने देखा कि वहाँ रोड पे लोग कारोबार कर रहे हैं अभी इंडिया में काफी जारा टूरिजम बढ़ने वाला है जी दोस्तों कोरोना गया है तो अभी इस साल इस सीजन में काफी जारा टूरिजम पॉइंट पे इस तरह के बिजनस आप कर सकतो तो यानि के अलग-अलग कार्ट सोडा पंद सोडा मशीन मैनुफेक्चरिंग करता है जो इसके लिए अगर आपने अमारी चैनल को सब्स्राइब नहीं किया तो सब्स्राइब जरूर कर लेना जी दोस्तों आज इस तरह की मशीन देखेगे जिसमें ना ही इनिवेटर लगने वाला है ना ही बैटरी लगने वाला है ना ही कोई बिजन लगने वाला है यानि के दोस्तों इन सब चीजों की जंजटी नहीं है उस तरह का बिजनस मॉडल यानि के उस तरह का मशीन आज आज आपने हमारी चैनल पर देखने वालो तो वीडियो तो अन तक देखना और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और कॉमेंट करना मत बोलना दोस्तों आ आपके वहाँ जगा में ने में या इस तरह के कोई भिक्त आ रही है जैसे मैंने साधी फंच्छन में लेके जाने में यह आपको प्रॉब्लम कर रहा है तो यह आपको आपन भी हो सकता उस तरह का फोल्डिंग कंपनी ने बनाया हुआ है बागी बहुत ही खुच्छलत मशी सेलने स्टील में बनाया हुआ है जैसे कि उसकी डिजाइन देख सकते हो दोस्तों मैंने जो उस तरह की डिजाइन हमारी कमपनी ने बनाई है कि दिखने में भी कितना अच्छा और एक्टेट्री लग रहा है कि लोग इसे देख के पसंद करेंगे आपको कुछ नया बिजनस कंस्प मिलेगा यानि के नया आइडिया है इस तरह की नई मशीन इंडिया में हम लोगों ने पहली बार लॉंच कि इससे पहले अगर आपने अमरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो कर लेना हम लोगों ने इससे पहले एक 5G कार्ट इस तरह का बनाया था जो इसी तरह का कुछ मॉडल दा लेकिन वो बड़ी साइज है इससे ज्यादा कैपिसिटी वाला है और थोड़ा महिंगा पढ़ रहा है कस्टमरों को लेकिन एक कम लागट से अगर आप बिजनस करना चाहोगे तो यह सबसे बेस्ट मॉडल है पूरा बिजली से बिना चलने वाला यही और अजहिते ही आराम से इसको अप चला सकते ओ निखाओ यानि कि आपको राइफ दियुशरा की तरह की बाते हम लोग करें go advanced को दिखांगा लोस्तो स को बिस्टा दिखाऊंगा दोस्तों जैसे के देख सकतो अब यह आपको निकालकर दिखा रहा है वह वक्त लोंगा मैं आपका एक्ले स्ट्रॉंग सोडा, जैसे के देख सकतो बबल सवाली सोडा है, ना है कोई बिजली लगा है, ना है इनलेटर बैटरी, कोई भी चीज़ नहीं लगा है, फिर भी इस तरह की quality वाली सोडा निकाल के दे सकता है, सोडा बंध सोडा मशीन का मशीन, आप कोई भी नॉल इंट्रिक मशीन लो इंडिया में बहतरीन और नमबर वन गंपनी हमारी नॉल इंट्रिक मशीन बनाने में उसके बाद ये जैसे के देख सकतो जाक ले रहा है जीरा मसाला का सोड़ा दोस्तो बहुत ही कम वक्त लेगा मशीन आपको काफी सारे कस्टमर रहे आपको कोई टाइम नहीं लगने वाला उस तरह का मशीन बनाया हुआ है उसके बाद आप देख सकते हो के यह लाइम लेमन सोड़ा वनाई यह है दोसते के देख सकते हो पहतरीन और कॉलिटी वाली उसके बाद आप देख सकते हो दोस्तो चौती हो यह देखिए दोस्तों आप देख सकतों कितने वक्त में और कितने समय ले रहा है और कैसी quality निकालके दे रहा है दोस्तों देख सकतों इस तरह की भैतर इंग quality वाली मशीन करीदने के लिए सोडा पंसोडा मशीन में आईये और इस तरह की कॉलिटी वाली मशीन खरीदिये इसके बाद यह जैसे के देख सकते हो पांच तरह का अलग-अलग यानि के चार फ्लेवर वाला सोडा और एक प्लेइन सोडा अलग-अलग आप निकाल सकते हो दोस्तों बहतरीन मशीन खरीद के यानि के चार प्लस एक की मशीन है पांच वाल की मशीन है जैसे के देख सकते हो मैंने इस तरह बोला कि इसका बैक अप 200 लीटर की सोडा निकाल सकते हो ची दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा क्योंके नॉन इंट्रिक मशीनों में हमारी मॉनोपॉलिस होती है लेकिन फिर वी आपके आइडिया के लिए दिखाऊंगा जैसे के यहां देख सकते हो हम यहां पर उसका पूरा सिस्टम लगा हुए है आप जैसे के देख सकोगे पूरी सिस्टम लगी हुई है यानि के आपको कोई भी मगजबारी नहीं है यहां से ट आइस चीज़ें हम लोग बनाते हैं दोस्तों मैंने आपको वीडियो दिखाई है जैसे के देख सकते हो आइस काट मशीन का नाम दिया हुआ है आइस सोडा काट मशीन का नाम है तो यह मेशीन खरीदने के लिए जाधा जान करी कि चाहिए तो आप अमरी जैसे के डिस्प्ल और लाइक ज़रू करना और कोई और तरह की प्रोड़क्ट चीए तो ज़रूर मुझे बताना है थैंक यू फर वाचिंग वीडियो गाज थैंक यू सो मच